Hey guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ फ्रेंड, इस फोटो को एडिट करके दोस्तों, वो भी कुछ इस प्रकार से एडिट करके मैं दिखाने वाला हूँ फ्रेंड, वो भी Lightroom ऐप के मदद से और स्नैपसीड के मदद से दोस्तों। ये रही हमारी एडिट होने के बाद की पिक और ये रही दोस्तों रियल पिक। तो दोस्तों हम सबसे पहले हमें करना है क्या दोस्तों, इस फोटो को एडिट करने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहना है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों इस वीडियो में। तो सबसे पहले हमें Lightroom ऐप में इस फोटो को ओपन कर लेना है फ्रेंड। उसके बाद दोस्तों करना है क्या, फॉलो करिए दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप हमें फॉलो करिए, जब बिल्कुल आपकी भी फोटो कुछ इस प्रकार से निकल के आएगी। तो चलते हैं दोस्तों एडिट पे। एडिट पे सबसे पहले हमें करना है क्या, इस ऑटो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक होने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में थोड़ी सी हमारी चेंजिंग आ गई है। उसके बाद दोस्तों हम आ जाएंगे इस कलर वाले ऑप्शन पे। कलर वाले ऑप्शन के आने के बाद दोस्तों करना क्या है, आ जाना हमें मिक्स टूल पे। मिक्स टूल के आने के बाद दोस्तों इस ग्रीन वाले ऑप्शन पे आना है, ह्यूज को माइनस करना है और सिचुएशन को थोड़ा सा हमें प्लस कर लेना है और ल्यूमिनेंस को हल्का सा माइनस कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आ जाना है हमें इस येलो वाले ऑप्शन पे। येलो वाले ऑप्शन के आने के बाद दोस्तों करना है क्या, इस ह्यूज को माइनस करना है, हल्का सा माइनस करना है फ्रेंड, हल्का सा, और सिचुएशन को भी हम हल्का सा माइनस कर लेंगे। उसके बाद हमें आ जाना इस ऑरेंज वाले ऑप्शन पे। ऑरेंज वाले ऑप्शन के आने के बाद दोस्तों मैं बताता हूँ कि इससे आपको क्या होता है एडिट करने में। तो ल्यूमिनेंस को आप देख सकते हैं, इसे माइनस करेंगे आप देख सकते हैं आपका फेस कैसा हो गया है, और वहीं पे इसे प्लस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे फेस पे लाइट आ रहा है। तो अपने फोटो के मुताबिक हम इसे एडजस्ट कर लेते हैं। हल्का सा मैंने प्लस कर लिया है और सिचुएशन को हल्का सा माइनस करना है और ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा इसमें प्लस कर लेंगे। उसके बाद हमें आ जाना इस रेड वाले ऑप्शन पे। रेड वाले ऑप्शन के आने के बाद हमें ल्यूमिनेंस को हल्का सा इसमें प्लस कर लेना है और इसमें हमें करना है क्या, सिचुएशन को हंड्रेड प्लस करना है और इसको हल्का माइनस करने का। उसके बाद हम आप देख सकते हैं हमारा लिप्स रेड हो गया है दोस्तों। इस रेड वाले ऑप्शन के से यूज करने के बाद सिचुएशन को हमने हंड्रेड कर लिया है प्लस और ह्यूज को हल्का सा माइनस कर लिया है, यानी सिक्सटी माइनस किया है फ्रेंड। और आप देख सकते हैं रिजल्ट आपके सामने हमारा लिप्स रेड हो गया है। उसके बाद हमें करना है क्या, आ जाना इस ब्लू वाले ऑप्शन पे। ब्लू वाले ऑप्शन के आने के बाद करना है क्या, हमें सिचुएशन को प्लस करना है, ह्यूज को हल्का सा डिक्रीज यानी माइनस कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से डन कर लेना है। उसके बाद आ जाना है इस हमें इफेक्ट वाले ऑप्शन पे। इफेक्ट वाले ऑप्शन के आने के बाद हमें करना है क्या, टेक्सचर को थोड़ा सा प्लस कर लेंगे और क्लियरिटी को थोड़ी सी बढ़ा लेनी है फ्रेंड, और विगेंटी को हल्का सा माइनस करना है और आ जाना है उसके बाद डिटेल्स वाले ऑप्शन पे। डिटेल्स वाले ऑप्शन पे हमें होता है क्या दोस्तों, डिटेल्स वाले क्या टूल्स का इस्तेमाल करने के लिए तो नॉइस रिड्यूशन को आप प्लस करेंगे तो आपका फेस हल्का सा स्मूथ हो जाएगा फ्रेंड।
देखिए हमने हल्का प्लस किया, फेस हमारा स्मूथ हो गया है। उसके बाद हमें इसमें कुछ नहीं करना, बाकी का जो प्रोसेस है दोस्तों हमें स्नैपसीड में करना है। तो वहाँ से इस फोटो को शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है फ्रेंड। आप देख रहे हैं हमारा फोटो एक्सपोर्टिंग फोटो आ रहा है, यानी हमारा फोटो सेव हो रहा है फ्रेंड। जैसे ही हमारा फोटो सेव हो जाएगा, आपको करना है क्या दोस्तों, इस पर ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसे बैक आ जाना है और हमें स्नैपसीड ओपन कर लेना है दोस्तों। हम स्नैपसीड ओपन कर लेंगे। जैसे ही हमारा फ्रेंड स्नैपसीड ओपन होगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इस पर करना है कि हमें प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और सबसे पहले आपको इसमें करना है क्या फ्रेंड, जहाँ भी आप अपने ताजमहल का बैकग्राउंड रखे हैं डाउनलोड करके, वहाँ से उस फोटो को ले लेना है। तो हमें आ जाना है डाउनलोड फ्रेंड में, हमने भी इसे डाउनलोड किया है दोस्तों। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जाकर आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से इसे ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं इस पेंसिल वाले आइकन पे आना है और इसके स्क्रॉल करेंगे, हल्का सा नीचे जाएंगे तो डबल एक्सपोज देखने को मिलेगा। डबल एक्सपोज में क्लिक हो गया है। उसके बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से आ जाना है फ्रेंड रिसेंट में, जहाँ से आपको अभी जो आपने एडिट किया फ़ोटो वो मिल जाएगा। तो यहाँ से इमेज पे आना है फ्रेंड और adobe Lightroom ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद फ्रेंड इस एडिट वाली फ़ोटो को Lightroom से जो एडिट किया है उसको प्लस कर लेंगे। उसके बाद अच्छे से हमें इसको एडजस्ट कर लेना है अच्छे से, और इस बबल्स वाले आइकन के आने के बाद इसको फुल कर लेना है। फुल करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा और यहाँ से इसे यस कर लेना है। यस होने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी फ़ोटो कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। और इस एरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, व्यू एडिट पे आना है और डबल एक्सपोजर ओरिजिनल देखने को मिलेगा। तो डबल एक्सपोजर पे क्लिक करना है, इस ब्रश वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। क्लिक होते ही फ्रेंड कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो हमें करना है क्या, डबल एक्सपोजर को हंड्रेड कर लेना है और फोटो को हल्का सा हम जूम कर लेंगे। जूम होने के बाद दोस्तों जहाँ ने जहाँ आप अपने फोटो को एडजस्ट किया है हल्का हल्का उंगलियों से ऐसे टच करेंगे फ्रेंड। टच करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी फ़ोटो हल्का हल्का दिखाई देगी। हल्का हल्का टच करना है ताकि आपका बैकग्राउंड ज़्यादा इरेज ना हो और आपकी फ़ोटो का जो रियल बैकग्राउंड था वो दिखाई ना दे। अच्छे से ऐसे ऐसे जूम करके करना है ताकि हमारी फ़ोटो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगे दोस्तों। बिल्कुल हड़बड़ाने की बात नहीं है, इस वीडियो के अंत तक बने रहना है ताकि आप फुल प्रोसेस समझ जाए इस एडिटिंग की, ताजमहल वाली फ़ोटो एडिटिंग की। ऐसे कर लेना है, ऐसे ऐसे अच्छे से उंगलियों से करना है।
आप देख रहे हैं फ्रेंड हमारा बैकग्राउंड कितना अच्छा से इरेज हो रहा है। आप भी बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। इस वीडियो को देख करके आप भी फ़ोटो भी इतनी ही अच्छी एडिट होके आएगी सामने दोस्तों। ऐसे अच्छे से कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमें करना है क्या, फ़ोटो को अच्छे तरह से जूम करना है, डबल एक्सपोजर को जीरो करना है। हमारा जहाँ ज़्यादा इरेज हो गया है उसे ऐसे करके डबल एक्सपोजर को जीरो करके अच्छे से ला लेंगे। जहाँ जहाँ फ़ोटो में ज़्यादा इरेज हो गया है बैकग्राउंड उसे रिस्टोर कर लेंगे हम फ्रेंड। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा फ़ोटो कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है दोस्तों। अगर आपको भी कुछ इस प्रकार की फ़ोटो एडिटिंग करनी है फ्रेंड तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं डेली न्यू वीडियो अपलोड करता रहता हूँ फ्रेंड। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वही हमारे वीडियो को लाइक करना है फ्रेंड। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप लाइक करें या ना करें, ऐसे कर लेना है। और जहाँ ज़्यादा इरेज नहीं हुआ है दोस्तों डबल एक्सपोजर को हंड्रेड करके अच्छे से उसे अच्छे से ऐसे कर लेना है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो कर देना है लाइक, यहाँ से सेव कर लेना है और इस फोटो को दोस्तों बैक आके यहाँ से डाउनलोड पे आके इसे सेव कर लेना है।